Hey guys welcome back again my YouTube channel. जी हाँ दोस्तों, आप सभी कैसे हो? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। यार दोस्तों, एक और शानदार वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं Lab Technician की vacancy की अगर हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, और कंप्लीट दोस्तों इस वीडियो के अंदर बने रहिए, अपन कंप्लीट डिटेल से बात करेंगे इसके अंदर कितनी सैलरी है, कितनी vacancy है और दोस्तों कौन सी लोकेशन के ऊपर ये vacancy निकली है, हम कंप्लीट डिटेल से बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं ये vacancy किसके अंदर निकली है, जो प्रोजेक्ट है इसका प्रोजेक्ट है आई सी एम आर। दोस्तों आई सी एम आर के अंदर ये vacancy निकली है और यहाँ पे आप देख सकते हैं Lab Technician आपको दिख रहा होगा, ठीक है गाइस। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं नंबर ऑफ vacancy की अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे Lab Technician के लिए दो vacancy इसके अंदर निकली है और एक vacancy इसके अंदर निकली है। तो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, आप इस वीडियो के अंदर कंप्लीट डिटेल से बने रहिए और अपन बात करेंगे। सबसे फर्स्ट दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो vacancy निकली है एक, इसकी अगर हम बात करते हैं तो वो है twelfth pass in science subject and two year diploma in medical laboratory technology. ठीक है गाइज, आपका टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए, आपकी ट्वेल्थ क्लास के अंदर साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए। ठीक है गाइज, उसके साथ ही साथ में दोस्तों one year diploma D M L T, ठीक है गाइज, आपका DMLT होना चाहिए। साथ ही साथ में प्लस वन ईयर आपका रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों। रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट होता है या ऑर्गेनाइजेशन से दोस्तों जो काफ़ी बढ़िया होता है, उससे दोस्तों आपका लैब का टू ईयर का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। ठीक है guys, D M L T plus one year experience होना चाहिए। ठीक है गाइस, या तो दोस्तों आपका DMLT होना चाहिए, उसके साथ ही साथ में वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, या DMLT दोस्तों अगर आपकी नहीं है, बीएससी है, तो दोस्तों BSc, BSc degree should be treated. दोस्तों अगर आपकी बीएससी है, नॉर्मल बीएससी, तो उसके साथ दोस्तों आपका तीन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, तो काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट काफ़ी बढ़िया है, तीस साल से दोस्तों आपकी एज कम होनी चाहिए, तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और इसके अंदर जो स्टार्टिंग जो मंथली सैलरी रहेगी वो रहेगी अठारह हज़ार। तो I think काफ़ी ठीक है एक Lab Technician के लिए। दोस्तों अगर आप बिल्कुल भी कुछ भी नहीं कर रहे हो और ये लोकेशन अगर आपके पास की है तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, जिससे दोस्तों आपका एक्सपीरियंस इम्प्रूव होगा, साथ ही साथ में आपकी स्किल्स इम्प्रूव होगी, आपको नॉलेज हो जाएगा। किसी भी काम को करने के लिए उस फील्ड के अंदर उतना काफ़ी ज़रूरी होता है। केवल आप DMLT करके बैठ जाते हो तो दोस्तों ऐसे में ना तो कोई एक्सपीरियंस आपको मिलेगा और ना ही किसी चीज़ को फेस करने का मौका मिलेगा। इसलिए जब भी vacancy निकलती है तो आपको बिना सोचे समझे आपको वहाँ पे एक बार ज्वाइन कर लेना होता है। जब भी ऐसा कोई इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आती है तो उसको छोटी को छोड़ देना है, उससे बड़ी को ले लेना है। पर दोस्तों आपको जब भी मौका मिलता है आपको उसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ठीक है गाइस, उसके बाद में जो नेक्स्ट चीज़ है वो है Lab Technician.
के अंदर दोस्तों फील्ड असिस्टेंट, ये भी इसके अंदर दो पोस्टें हैं, ठीक है गाइस। तो इसके अंदर भी जो एज लिमिट रखी गई है वो रखी गई है अट्ठाईस ईयर्स दोस्तों, अठा जो अट्ठाईस साल से आपकी एज कम होनी चाहिए। और इसके अंदर थोड़ा सा जो भी आप रिक्वायरमेंट है वो थोड़ा सा चेंजेस है, तो ऐसे में आप देख सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, ठीक है इस-, इसकी पीडीएफ आपको मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, तो आप आसानी से वहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे और आप चाहे तो इसकी पूरी डिटेल पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं आप कब तक लास्ट इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जल्दी से इस वीडियो को देखिए क्योंकि दोस्तों उसके बाद ये वैकेंसी आपके हाथ से निकल जाएगी। तो इसके अंदर जूनियर मेडिकल ऑफिसर के लिए भी वैकेंसी है और हेल्थ जो असिस्टेंट है उसके लिए भी वैकेंसी है। जो भी M B B S doctor हैं तो जिसकी पैंतीस साल से एज कम है उसके लिए भी काफ़ी बढ़िया बात है। इसके अंदर सैलरी साठ हज़ार है। अगर कोई भी M B B S doctor आपके मिलने वाला है और वो भी just M B B S complete हुई है और वो कहीं वर्क नहीं कर रहा है तो दोस्तों इसके अंदर ज्वाइन कर सकता है, ठीक है गाइस। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिया हुआ है। अगर हम डेट की बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन आया, जो डेट है वो है एक तारीख को नोटिफिकेशन आया, एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को नोटिफिकेशन आया। और दोस्तों इसके अंदर आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं वो अगर हम बात करते हैं, ये एक एप्लीकेशन इनवाइटेड फ्रॉम द, दोस्तों ये एक कॉन्ट्रैक्ट बेस वैकेंसी है और इसके अंदर जो पीरियड है मैक्सिमम वो है सिक्स मंथ, ठीक है गाइस। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फिफ्टीन नवंबर दोस्तों आप देख सकते हैं पंद्रह नवंबर तक यहाँ पे दोस्तों दो हज़ार बाईस शाम को पाँच बजे तक दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ये काफ़ी बढ़िया है, तो ऐसे में आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। और ये लिंक आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, आप सीधा इस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे और आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको सिंपल लिंक मिल जाएगा, आप सीधा टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जाओगे और वहाँ पे दोस्तों आपको ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम को और वहाँ पे ये पीडीएफ आपको आसानी से मिल जाएगी। जिस कारण दोस्तों आप पीडीएफ को ओपन करोगे, इस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे, सारी जानकारी आएगी। साथ ही साथ में दोस्तों आपको किस एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और कंप्लीट डिटेल से सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं अंडर द प्रोजेक्ट है, ये है डिस्ट्रिक्ट टीबी ऑफिस छत्तीसगढ़ के अंदर दोस्तों, ठीक है गाइस। और उसके बाद में दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं यहाँ पे बताना भूल गया, तो वो हम बात कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों प्रोसेस क्या रहेगा, कैंडिडेट मीटिंग जो भी प्रोसेस है ये आप पूरा पढ़ के दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है गाइस। उसके बाद में कुछ टर्म एंड कंडीशन है वो यहाँ पे आपको पढ़ लेना है, जो भी आपके टर्म एंड कंडीशन है। तो दोस्तों ऐसे में आप पूरा जो भी नोटिफिकेशन है आप पूरा पढ़ के उसके बाद ही अप्लाई करिए।
आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और जल्दी से दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। छोटी बड़ी जो भी वैकेंसी होती है उसके ऊपर मैं रेगुलर वीडियोस लाता रहता हूँ, चाहे वो एक साल की हो, दो साल, तीन साल या परमानेंट, और जो भी जिस भी टाइप की वैकेंसी होती है या किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर होती है Lab Technician की, केवल Lab Technician, लैब असिस्टेंट। तो दोस्तों आप अगर हो तो ऐसे में आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही साथ में दोस्तों बीएससी नर्सिंग और एमबीबीएस स्टूडेंट भी हैं तो वो भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके साथ साथ उनकी वैकेंसी का भी आइडिया लग सकता है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much guys.